नमस्कार, हिंदी लर्निंग चैनल पर आपका स्वागत है। आज Ashima Mahajan Hindi learning channel पर लेकर आई है सुप्रभातम Cordova पब्लिकेशन की बुक है। Class 8 के स्टूडेंट्स के लिए चैप्टर 4 प्रेजेंट करने जा रही हूँ। चैप्टर 4 का नाम है सदविचारा, यानी कि आज अच्छे विचारों के बारे में हम बच्चों को बताएंगे। बच्चों, इस वीडियो में आपको इजी एक्सप्लेनेशन के साथ रिटर्न अनुवाद भी मिलेगा, सॉल्व बुक एक्सरसाइज भी मिलेगी और Worksheet भी मिलेगी। ठीक है, तो अच्छे विचार पढ़ते हैं। पहला Shlok क्या कहता है? शांति तुल्यम तपो नास्ति। शांति तुल्यम मतलब शांति के समान, तपो नास्ति तप नहीं है, ना संतोषात परम सुखम, संतोष से बढ़कर सुख नहीं है, ना तृष्णाया परो व्याधि, व्याधि होता है रोग, लोभ से बढ़कर, या लोभ से बड़ा रोग नहीं है, लालच से बड़ा रोग नहीं है, ना चा धर्मो दया पर है, च का मतलब पहले लिख लेंगे, और दया से बढ़कर धर्म नहीं है। कहने का मतलब क्या हुआ कि लालच को अगर हम त्याग देंगे तो शांत भी रहेंगे, संतोषी भी रहेंगे और दयालु भी बने रहेंगे। ठीक है। संपत्तो च विपत्तो च महताम एक रूपता। अब संपत्तो विपत्तो का मतलब संपत्ति और विपत्ति, यानी कि सुख और दुख के समय महताम एक रूपता, एक समान रहना ही किसका, महापुरुषों का स्वभाव है। ठीक है। उदय सविता रक्तो, सविता यहाँ पर सूर्य के लिए प्रयोग किया गया है। उदय सविता रक्तो कि सूर्य उगने के समय जैसा लाल होता है, रक्तो मतलब लाल होता है, रक्तश्चास्तम गते यथा, वैसा ही अस्त होने के समय रहता है। कहने का मतलब क्या हुआ कि सूर्यदेव के समान ही बड़े लोग उन्नति और अवनति के क्रम में अपना रंग नहीं बदलते। उन्नति मिल जाएगी तब भी एक जैसे रहेंगे, उन्नति नहीं भी मिलेगी तो भी अपना रंग नहीं बदलेंगे, एक जैसे रहेंगे। ठीक है, ये महापुरुषों का स्वभाव होता है। थर्ड है शोको नाश्यते धैर्यम, कहता दुख, शोक होता है दुख, धैर्य को नष्ट करता है। शोको नाश्यते श्रुतम, श्रुतम होता है ज्ञान, शोक ज्ञान को नष्ट करता है। शोको नाश्यते सर्वम, शोक सब नष्ट कर देता है। नास्ति शोक स्मो रिपु, शोक के समान ना रिपु, कोई रिपु नहीं है, शत्रु नहीं है। ठीक है। ना कश्चित कस्यचिन मित्रम, ना कश्चित कस्यचित रिपु, ना कश्चित कस्यचित मित्रम, ना कश्चित कस्यचित रिपु, रिपु होता है शत्रु। व्यवहारेन जायन्ते मित्राणि रिपवस्तथा। कहता है ना कश्चित कस्यचित मित्रम, ना कोई किसी का मित्र है, ना कश्चित कस्यचित रिपु, ना कोई किसी का शत्रु।
व्यवहारेण जायन्ते, व्यवहार से मित्र तथा शत्रु पैदा होते हैं। यानी कि आपके बिहेवियर के लोग, बिहेवियर को देख के ही लोग आपके फ्रेंड बन जाएंगे, नहीं तो आपके दुश्मन बन जाएंगे, एनिमी बन जाएंगे। तो कोई भी व्यक्ति जन्म से किसी का शत्रु नहीं होता, किसी का मित्र नहीं होता, बस ये मनुष्य का बिहेवियर है, व्यवहार है जो किसी को शत्रु बना देता है, किसी को मित्र बना देता है। ठीक है। पृथिव्याम त्रीणि रत्नानि, पृथ्वी पर तीन रत्न हैं। जलम अन्नम सुभाषितम, जल, अन्न, अच्छी वाणी। ठीक है। मूढ़ है मतलब मूर्खों द्वारा, पाषाण खंडेशु यानी कि पत्थर के टुकड़ों में, रत्न संज्ञा विधीयते, रत्न की संज्ञा दी जाती है। तो मतलब क्या हुआ, पृथ्वी पर तीन रत्न है, जल, अन्न, अच्छी वाणी। मूर्खों द्वारा पत्थर के टुकड़ों को रत्न की संज्ञा दी जाती है। ठीक है, जो मूर्ख लोग होते हैं वो पत्थर के टुकड़ों को भी कहेंगे अरे ये तो आभूषण है। प्राप्यते ना खलु विघ्न भये नीचे, खलु होता है निश्चय से, विघ्न होता है जो भी मुश्किल आती है, बेअन होता है डर, नीचा मतलब निम्न व्यक्ति जो होते हैं, नीच। निम्न व्यक्ति क्या करते हैं, बाधा के भय से, डर के मतलब विघ्न आ जाएगा इस डर से प्रारभ्यते, वो काम शुरू ही नहीं करते, कार्य प्रारंभ नहीं करते हैं। निम्न व्यक्ति बाधा के भय से कार्य प्रारंभ नहीं करते हैं। प्राप्य विघ्न विहता विरमंती मध्या, जो मध्यम व्यक्ति होते हैं वो क्या करते हैं, प्रारभ्य, प्रारंभ किए हुए विघ्न विहता विरमंती, कार्य को विघ्न आने पर विरमंती यानी कि बीच में छोड़ देते हैं, लीव it. विघ्न विहिता का मतलब डिस्टर्ब्ड बाय ऑब्स्टेकल्स, जो बाधाओं से डिस्टर्ब हो जाते हैं, विघ्न से परेशान हो जाते हैं। मध्यम व्यक्ति प्रारंभ किए हुए कार्य को विघ्न आने पर बीच में छोड़ देते हैं। और विघ्न पुनः पुनरपि प्रतिहन्यमाना प्रारब्ध उत्तम जना ना परित्यजयन्ति, उत्तम जना से शुरू कर लो, परंतु उत्तम व्यक्ति क्या करते हैं, विघ्न पुनः पुनरपि, विघ्नों के बार बार आने पर भी क्या नहीं करते, प्रारब्ध, प्रारंभ किए हुए कार्य को परित्यजयंती मतलब नहीं छोड़ते, यानी कि कार्य पूर्ण करते हैं। तो यहाँ पर पूरे पैराग्राफ का मतलब क्या हुआ कि जो निम्न व्यक्ति हैं, नीच व्यक्ति हैं, वो बाधा के भय से तो काम ही शुरू नहीं करते हैं। मध्यम व्यक्ति प्रारंभ किए हुए कार्य को विघ्न आने पर बीच में ही छोड़ देते हैं, परंतु उत्तम व्यक्ति विघ्नों के बार बार आने पर भी प्रारंभ किए हुए कार्य नहीं छोड़ते। चलिए आगे शब्द देख लीजिए, मौखिक में शुद्ध उच्चारण करना है आपको। उसके बाद श्लोक पढ़ के अर्थ बताना है। अब आपको अभी मैंने बता ही दिया है, शांति तुल्यम तपो नास्ति, अब शांति के समान तप नहीं है। ना संतोषात परम सुखम, संतोष से बढ़कर सुख नहीं है। ना तृष्णाया परो व्याधि, यानी कि लोभ से बढ़कर रोग नहीं है। ना च धर्मो दया पर है, दया से बढ़कर धर्म नहीं है। ठीक है, चलिए लिखित में पहला क्वेश्चन क्या है, दिए गए विकल्पों से उचित उत्तर चुनकर लिखना है। पृथ्वी पर तीन रत्न है, है ना, तो विकल्प आपको क्या चुनना है प्रश्न निर्माण करने के लिए, तो पृथ्वी पर कितने रत्न हैं, राइट, कस्याम।
किम की विभक्ति है ये, ओके, सर्वनाम की विभक्ति है। शोक समय रिपु नास्ति, शोक के समान कहता शत्रु नहीं है, तो शोक के समान क्या नहीं है, क्या लिख दो। तीन रत्नों में विशेषण क्या है, त्रीनी, संख्या ही तो हुई। नास्ति शोक समो रिपु, कहता है कि शोक के समान कोई दुश्मन नहीं है। इस वाक्य में क्रियापद क्या है, क्रियापद तो अस्ति है इसमें, ठीक है। धैर्यम क्या नाश्यते, धैर्य किसका नाश करता है, शोक, शोक है ना, और धैर्य को नष्ट करता है शोक। पृथ्वी पर कितने रत्न है, तीन। किसके समान दुश्मन नहीं है, शोकीन, शोक के समान। किसके समान तप नहीं है, शांति के समान कोई तप नहीं है, है ना। वी प्लस अधि, अब आपको संधि करनी है, व्याधि। रक्त प्लस च रक्ताश्च, सत प्लस जन सज्जन, कस्यचित प्लस मित्रम कस्यचित मित्रम। ओके, क्वेश्चन नंबर फोर में त्यागम कुर्वन्ति, त्याग करते हैं तो परित्यजयन्ति, यानी कि उनके अर्थों से मैच करना है गिवन वर्ड्स को। परित्यजन्ति, राइट। यत्र प्राणी न वसंती, यहाँ प्राणी रहते हैं, उसका आंसर कहाँ मैच कर देंगे आप, यत्र प्राणी न मर्त्यलोक। उदारम चरितम ये शाम ते, उदार चरित्र उन लोगों का। थर्ड का आंसर उदार चरिता, उदार चरित्र लोग। यथा इच्छा तथा यथेष्टम। महान आत्मा ये शाम ते, जिनकी आत्मा महान है ते महात्मा है। यह सुखमेव इच्छति, जो सुख ही चाहते हैं, सुखार्थी। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव में निम्न वाक्य को शुद्ध करना है, गलती ढूंढनी है। वृक्षे द्वौ फले स्तः, अब वृक्षे, वृक्ष में तो दो फल नहीं होते ना, वृक्ष के ऊपर होते हैं, तो वृक्षस्य द्वे फले, द्वो फले की जगह फले क्या है, फलम फले फलानी नपुंसक लिंग है, इसलिए द्वो पुल्लिंग का शब्द है, तो वृक्षस्य द्वे फले स्तः। ओके, जो जो करेक्शन करनी थी वो कर दी। द्वे बालिके धावंती, अब द्वे बालिके दो बालिकाएं हैं तो द्विवचन आना था, धावंती तो बहुवचन है तो धावता हो जाएगा। उसके बाद है शोक के समान शत्रु नहीं है, शोक में रिपु नास्ति, रिपवै नहीं। पृथ्वी पर तीन रत्न है तो पृथिव्याम त्रीनी रत्नानि संति, बहुवचन आएगा, अस्ति नहीं, तीन रत्न जो है वो बहुवचन में है। सही शब्द चुनकर रिक्त स्थान भरने थे। प्रारब्ध, प्रारब्धम उत्तम जना ना, क्या आ जाएगा, परित्यजंती। ठीक है, उत्तम लोग काम को बीच में नहीं छोड़ते ना, प्रारंभ किए हुए। ना कस्यचिन मित्रम, ना कश्चित, ठीक है। नास्ति किसके समान, शत्रु नहीं है, शोक के समान। उदय, उदय होने पर क्या होता है, उदय सविता यानी कि सूर्य, उदय के समय भी बिलाल दिखाई देता है और जैसे कि अस्त होते समय भी। तपो नास्ति, तप नहीं है, किसके समान, शांति के समान। क्वेश्चन नंबर सेवन में मानव का शत्रु कौन है, शोक। महापुरुष सर्वश्रेष्ठ धन किसको मानते हैं, संतोष को। क्रोध को केंद्र बनाकर चक्र में दिए शब्दों की सहायता से वाक्य निर्माण करने थे, वो मैंने करके दे दिए। पहले का मतलब हो गया क्रोध सुख का नाश करता है, क्रोध मित्रता का नाश करता है, क्रोध आनंद का नाश करता है, इसी प्रकार से बाकी।
उसके बाद Worksheet है बच्चों आपकी प्रैक्टिस के लिए कि चैप्टर आपको मैंने पढ़ा दिया है, उसके अकॉर्डिंग अब आप क्या करेंगे, उसके अकॉर्डिंग आप पहला क्वेश्चन है, जैसे ये अनुवाद देख लीजिए, रिटर्न अनुवाद दे दिया गया है ताकि बच्चों को लिखने में कोई प्रॉब्लम ना आए, ठीक है। अब सदविचारा जो श्लोका है, आगे देखिए फोर से फोर फाइव सिक्स का ये दे दिया गया है, वर्ड टू वर्ड एक्सप्लेन भी कर दिया आपको। अब Worksheet में पहला क्वेश्चन है, नीचे लिखे Shlok को पढ़कर प्रश्नों के उत्तर देने हैं। तो Shlok मैंने दो बार पढ़ा दिया है, किसके समान सुख नहीं है मैंने बता दिया है, शांति के समान क्या नहीं है आपको बताना है। किस पराव्याधि नास्ति, कहता कि पराव्याधि रोग है ना, करवाया था ना आपको, तो अब आपको ये आंसर देना है कि किसके समान रोग नहीं है। ओके, लोभ से बड़ा आपको कराया था, रोग नहीं है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, पूर्ण वाक्य सॉरी थर्ड है, नास्ति में इति क्रियाया कर्ता पद क्या है। अब पहले आपसे पूछा गया नास्ति शोक समो रिपु, राइट, कि शत्रु, शोक के समान कोई शत्रु नहीं है। अब यहां पर आपको कर्ता पद बताना है। अब कर्ता क्या हो जाएगा यहाँ पे, दया तपै ज शांति, तो आप यहाँ पर लिख दो, वैसे तो जो ऑप्शन देनी चाहिए थी वो तो दी नहीं, तो शांति तप लिख दो, तप नहीं है, ठीक है। उसके बाद लो बात अस्य समानार्थक पदम किम तृष्णाया, विकल्पों में से उचित उत्तर चुनने हैं। अब आप खुद चुनेंगे पृथ्वी पर कितने रत्न हैं और मित्र और शत्रु कैसे पैदा होते हैं, ठीक है, ये आपको समझा दिया था। कहता क्या है, कौन सबका नाश करता है, ये आपको बता दिया लेसन में। क्या पशान खंडेशु रत्न संज्ञा विधीयते, आपको बताया पत्थर के टुकड़ों में कौन है जो पत्थर के टुकड़ों को भी रत्न की संज्ञा देता है, बता दिया था। उदय सविता की दृश्य, उदय होने पर सूर्य कैसा होता है। समानार्थक पदों का मिलान करना है, आप पाठ आपको पढ़ा दिया गया उसके अकॉर्डिंग अपने आप मिलान करेंगे आप शब्दों को मिलाकर। क्वेश्चन नंबर फोर में अन्वय पूरे करने हैं आपको। क्वेश्चन नंबर फाइव में प्रश्न निर्माण करना है, संपत्तो विपत्तो च आपको बता दिया था कस्याम, ठीक है। उत्तम जना की जगह क्या आ जाएगा, का, क्योंकि उत्तम जना क्या है, बहुवचन है, राइट। और रिपु की जगह सिंगल है तो क्या आ जाएगा। यहाँ पर आपका चैप्टर होता है फिनिश बच्चों। I hope आपको चैप्टर समझ में आ गया होगा। अच्छा आगे भी क्वेश्चन है आपका, एतत् मम गृहम अस्ति, ये मेरा घर है, राइट, तो ये किसका घर है, यहाँ पर आप क्वेश्चन बनाएंगे, ठीक है, किम आ सकता है यहाँ पर। अहम श्वः कर्णपुरम गमिष्यामि, तो मैं कल कर्णपुर जाऊंगा, तो मैं कल कहाँ जाऊंगा, कुत्र, ओके। मूल्यपरक प्रश्नों में हमें सुख और दुख में कैसा रहना चाहिए, अपने आप आंसर करेंगे। मित्रों का चयन कैसा करना चाहिए, अपने आप आंसर करेंगे। चलिए यहाँ पर चैप्टर फिनिश हो गया आपका, Class 8 का चैप्टर फोर मिल गया है। अब क्लास सेवन के स्टूडेंट्स के लिए चैप्टर थ्री लेकर आपकी अध्यापिका प्रस्तुत होगी। अगर आपके भाई बहन क्लास सेवन में पढ़ते हैं तो उन्हें बता दीजिएगा कि क्लास सेवन सुप्रभातम का चैप्टर थर्ड अपलोड होने वाला चैनल पर जल्दी। Class 8 के स्टूडेंट्स के पहले चार चैप्टर अपलोड हो चुके हैं, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं आपको दे दूंगी। Okay students, good bye, take care. Friends को शेयर करना मत भूलिएगा और लाइक कर दिया कीजिए वीडियो को। वीडियो को लाइक आप नहीं करते हैं बिल्कुल भी।